वेलो गाइज वेलकम तो अले चैनल एंड आम शोविंग फ्लैश कार्ड आमेक अलसो इस बेंटिक और यह नेम आप यह बताना चाहती हूं कि यह जो कवर है तो यह पाइल्स में जो मैंने लगाय थे यह वही कवर है बट बहुत थिक है तो इसका मैंने इसी से ही एंवलोप ब इंवलोफ और यह सारे फ्लैश कार्ड तो यह कुछ हिंदी में में कुछ मैंस मैं एकड्यकर के सारे ओंचली तो जैसे इंग्लीस में इन्ग्रीश में वंचस्यष्ण' में A for apple B C D और E तो यह हो गए English में और यह है Hindi में और यह हो गए Hindi में और यह है Maths के वन तो इसमें हमें ऐसा यह भी बनाना एक जैसे 2 है तो 2 आपको ड्राइंग भी बनाने होगी तभी तो बच्चों को पता चलेगा कि यह 2 होता है तो यह है 2 और यह 3 यह 4 और यह 5 अग्शल मैं आपको बताती कि पजल स्क्यू है मदलब यह फ्लेश काड़ है फ्लेश कार्ड़ है तो यह सिफ आपको जैसे इतने ही बड़े बनाने होते हैं और यह दिखाना होता है और यह जैसे बड़े बड़े चार्ट तो बच्चे हाथ में नहीं ले सकते ना इसलिए हम बनाते हैं कि ये हाथ में लेकर वो अच्छे से देख सोके psychology तो कि in कि में किसा बैरम पढ़ाने का थाया कुछ तरह के जैसे कि यह कितने इसमे यह क्या है बचों कितने हैं गिंकर बताओ है na जना ऐसा करके हैं फिर यह वर्टिंग इंग स्पेलिंग्स में हैं तो यह इस तरह के हैं यह सारे फ्लैश कूर्डबं हैं ओक्ये इन यह एक्टिविटी एक्छली एक और दो मैं वह भी दिखाती हूं यह मैच बॉक्स हमने बनाए यह एक बॉक्स है बच्चों को थोड़ा सा interesting way में कुछ math सिखाना हैं इसमें counting सिखानी है तो यह बॉक्स है normal कोई box मैंने लिया और इसको packing paper से cover कर दिया है और यहां पर नाम लिखने सारा यह देखें इतने सारे हैं तो यह होगा कवर और यह है इस तरह के तो यह है एक्टिविटी की बच्चो उठाओ और देखो किसमे क्या है और कैसे है तो यह है देखें मैच बॉक्स को जैसे हम ऐसा करते हैं करते हैं सक्किया और इसके अंदर फाइव उपर लिखाएं तो फाइव थर्मकॉल की गोलिया लगी हुई है यह अब आप चाहें तो थोड़ा सा मिक्स मैच करने के लिए आप इनको कवर को ओल्डा सिदा भी कर सकते हो और फिर वह एक एक्टिविटी कर सकते हैं कि हां यह तो यह तो इसके ऊपर से मैंने ग्लेज़ पिपर लगाई है और फिर उपर से स्केच पैंसरे लिखा हुआ है तो यह हो गए और भी दिखाते हूं थोड़े से यह दिखें नाइन है और अंदर भी ग्लेज़ पिपर लगा करी हमने थे घर्मकॉल की गोलियों को की लगाए interesting way में हम पढ़ा सकें सिखा सकें तो मैंने एक puppet पे भी वीडियो बनाई है तो ये तीन चार तरीके के हैं जो कि entity course में आपको बताया जाता है कि activity करने के लिए तो so that's it और आप comment box में जरूर बताए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी आपको ये activity actually कैसी लगी तो please comment on comment box and keep like share and subscribe my channel thank you